हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज हम स्पाइसी चिकन दम बिर्यानी बनाएंगे देड़केजी चिकन देड़केजी चावल का इस्तमाल हम करेंगे इसके लिए मैं यहाँ पर 250 ग्राम दहीं ली हूँ और समय मैं दो स्पून नमक और चार स्पून होममेट गरम मसाला वन देड़ स्पून हल्दी पॉडर मैं स्पाइसी चिकन दम बिर्यानी की रेसिपी शेर कर रही हूँ यह बनने के बाद बहुत बढ़िया मज़िदार सी बनती है और समय मैं तीन स्पून अद्रक लहसन का पेस्ट तीन स्पून ग्रीन चिली पेस्ट और वन स्पून फ्लेवर के लिए मैं रेड चिली पॉडर दाल रही हूँ और चार से पांच टमाटर का पेस्ट हमें बिर्यानी को स्पाइसी तीखी बनाना है इसके लिए हमें रेड चिली का भी इस्तमाल करना है और थोड़े टमाटर का भी इस्तमाल करना है इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करके लेना है इसमें मैं दो कप ऑईल दलूंगी ओईल दलने के बाद हमें इसको थोड़ा मिक्स करना है इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें हाफ कटोरी धनिया और थोड़ा सा पुदीना दाल के इसको थोड़ा मिक्स करूंगी और उसमें मैं चार मुट्टी बिरिस्ता दालूंगी अब मैं इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेशन होने रग दूंगी इन खड़े मसालांको मैं पानी बोईल होने के वक्त दाल दूंगी बादियन फूल जावित्री जीरा शाही जीरा चार दालची निके तुकड़े और हरी इलाईची और जो है बाकी सभी को मैं दाल दूंगी देखिया मैंने यहाँ पर देड़के जी बासमती चावल भीगों के रग दी हूँ कम से कम हमें आदा घंटा भीगों के लेना है देखिया मैंने तेज पत्ता हरी इलाईची 6-8, 2-3 तेज पत्ता, 6 लवंग और 8 काली मिर्च इसको मैं दाल दी हूँ अब इसमें मैं 4 स्पून नमक भी दाल के ली हूँ पानी हमारा थोड़ा नमकीन होना है थोड़ा सा मैं धनिया पत्ता दलूंगी धनिया पत्ता और पुदीना दलने से हमारी ब्रैनी में दोना का फ्लेवर आता है देखिये पानी में बॉइल आना शुरू हो गया है अब मैं चावल को निधार के इसमें दाल दूंगी इसको हमें थोड़ा चमत से हिलाना है चिपक ना जाए इसके लिए हमें इसको थोड़ा हिलाना है हमें लगाने के लिए 50-60% पकाके लेना है देखिये 50-60% पक गए है अब मैं इसको फर्स्ट लियर के लिए हाफ चावल निकाले के दाल दूंगी इसमें मैं फिर्स्ट लेयर में थोड़ा कलर एड़ करूंगी पुदीना पत्ता और केसरी कलर थोड़ा और बिरिस्ता दाल के मैं रग दूंगी इस तरह से हमें फिर्स्ट लेयर में भी कलर दलने से बिरियानी हमारी थोड़ा कलर फुल दिखती है दिखने में खुबसूरत लगती है देखिए हमारे सेकेंड लेयर के भी चावल पग गए है अब मैं इसको चलनी में नितार के लूँगी इस प्रोसेस को हमें फास्ट करना है ज्यादा वक्त नहीं लगाना है सकेंड लेयर भी मैं लगा रही हूँ समय में और थोड़ा केसरी कलर दालूँगी थोड़ा भी रिस्ता थोड़ा पुदीना थोड़ा धनिया पत्ता और हाफ कप से थोड़ा जियादा आइल डाल के मैं रख दूँगी इसको हमें स्टार्ट में थोड़ा फ्लैम को हाई करके पांच मिनट तक रखना है फिर दस मिनट लो फ्लैम पर हमें इसको दम करके लेना है चलिए पंदरा मिनट हो गये हैं आब हम इसको चेक करते हैं मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाऊंगी देखिए चावल हमारे कितने खिले खिले बन गए है और आपको मैं बताऊंगी चिकन के पीसी से हमारे कितने मसालेदार और जूसी बन गए है यह बिर्यानी हमारी खाने में बहुत टेस्टी लगती है स्पाइसी और चिकन के पीसी से हमारे जूसी बन गए है देखिए चावल हमारे कितने खिले खिले बन गए है आप भी इस तरीके से बनाईए और मुझे कमेंट करके बताईए कैसी बनी थी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलते हैं नई रेसिपे के साथ अल्ला हाफिस